नमस्कार दोस्तों, Pro Trading Art में आपका स्वागत है। अभी हम लोग देखने वाले हैं Execution Model का नेक्स्ट पार्ट। तो चलिए इसे समझना स्टार्ट करते हैं। ये जितने पॉइंट बता रहा हूँ ना, सब बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, इसे समझ करके रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए इसे समझते हैं। Calculation based on real time bars, यानी रियल टाइम बार में किस तरह से कैलकुलेशन परफॉर्म होता है उसे समझना है हमें, ठीक है ना। तो the most important difference between execution of scripts on historical and real time bar is, क्या होगा आप खुद भी बता सकते हो, है ना। इसमें क्या डिफरेंस होगा, is that while they execute only once on historical bar. अब तो आपको याद होगा कि हिस्टोरिकल बार पे सिर्फ एक बार एग्जीक्यूट होता है, जबकि scripts execute every time an update occurs during a real time bars, यानी रियल टाइम बार्स में जितने अपडेट होते हैं सबके साथ वो फिर से रन करता है, एग्जीक्यूट होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे पॉइंट क्या है उन सभी को देखते हैं। This entails that built in variable such as high, low and close which never change on historical bar, यानी हिस्टोरिकल बार पे आप हाई, लो और क्लोज को तो चेंज करते नहीं हो, है ना, वो तो एक बार जो कमिट हो गया था वो सेव रहेगा हमेशा। Can change at each of a script iteration in the real time bar, जबकि रियल टाइम बार में जितने बार वो अपडेट होगा ये भी चेंज हो जाएगा हमारा, ठीक है ना। Change in the built-in variables used in scripts calculation will in turn induce change in the result of those calculation। यानी अगर हमारा यही सब चीज़ चेंज हो गया, यानी बिल्ट इन वेरिएबल ही चेंज हो गया, तो हम जो कैलकुलेशन परफॉर्म कर रहे हैं तो वो भी ऑब्वियसली चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। तो उसे फिर से हमें प्लॉट करना पड़ेगा। सपोज यहाँ पे जितने अपडेट हो रहे हैं उस टाइम हमारा ये कोड क्या हो रहा है, एवरी टाइम ये फिर से रन हो रहा है, और जितने टाइम ये रन होगा वो हमारा क्या होगा, ये फिर से स्टार्ट से चलेगा, ठीक है ना। तो ये किस तरह से चलता है बस हमें उसे समझना है अभी। तो अभी फ़िलहाल के लिए बस ये मान लो जितने टाइम रियल टाइम बार में अपडेट होता है ईच टाइम ये री इनिशियलाइज्ड होता है और फिर से ये प्लॉट होता है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। This is required for the script to follow the real time price action. यानी सपोज अभी का, का अगर हमारा कोई भी कैंडल है, इसमें अगर सपोज यहाँ पे हाई बनाया था कहीं पे और ये लो, अगर लेकिन फिर से अपडेट हुआ तो हाई और ऊपर आ गया, तो जब हाई ऊपर आ गया तो आपने built in function, built in जितने भी वेरिएबल हैं उसे आपने चेंज कर दिया, तो चेंज कर दिया तो इसे फिर से प्लॉट करके तो दिखाइएगा ना आप कि हाँ हाई प्राइस ऊपर आ चुका है, ठीक है ना। अगर हाई बेस्ड आप कोई भी इंडिकेटर बनाते हो तो वहाँ पे आपको दिखाना पड़ेगा वो चीज़, तो अगर वो चीज़ दिखाते हो आपको तो लाइव मार्केट में इस टाइम उसे फिर से कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये हमारी रिक्वायरमेंट है, उसे तो करना ही पड़ेगा हमें। As a result, the same script may produce different result every time it executes during the real time bar, ठीक है ना। तो इससे क्या होगा, जितने बार ये अपडेट होगा तो हमें अलग अलग रिजल्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा। पता चला फिर उसके बाद में घट गया, है ना, ओपन प्राइस और बढ़ गया, ओपन बोल रहा हूँ, क्लोज प्राइस और बढ़ गया, ऊपर नीचे, वो किसी भी टाइम ऊपर नीचे जा सकता है ना। तो उसके अनुसार ये हमारा क्या हुआ, चेंज होते रहेगा। यानी कभी आपको अगर सपोज दो मूविंग एवरेज ड्रॉ कर रहे हो तो किसी टाइम पता चला वो क्रॉस करके ऊपर आ गया और किसी टाइम फिर वो नीचे आ गया, तो फिर ये क्रॉस जो यहाँ पे बना था वो हट जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि रियल टाइम बार में है वो।
उसके बाद देखिए in the real time bar the close variables always represent the current price. Close variable क्या रिप्रेजेंट करता है, हमेशा करंट प्राइस को, यानी लास्ट अपडेटेड वैल्यू जो है ना वो करंट प्राइस वो रिप्रेजेंट करता है क्लोज वैल्यू को, ठीक है ना। Similarly the high and low built in variables represent the highest high and lowest low reached since the real time bars beginning. यानी रियल टाइम बार कहीं अगर यहाँ पे ओपन हुआ तो उसके बाद जब तक ये क्लोज ना हो जाए उस दौरान कहीं पे भी ये हाई गया होगा और लो गया होगा, जो हाईएस्ट हाई होगा और जो लोवेस्ट लो होगा वो उस, उसका प्राइस का क्या होगा, हाई एंड लो प्राइस होगा उस कैंडल के लिए, ठीक है ना। The Pine built in variables will only represent the real time bars final value on the bars last update. The Pine's built-in variable will only represent the real times bar, real time bars final value. यानी जब ये कैंडल बना और क्लोजिंग टाइम का यानी लास्ट सेकंड जो है जिस समय ये क्लोज हुआ होगा और लास्ट अपडेट जो हुआ होगा वही वैल्यू वो हमारा रिप्रेजेंट करता है। कौन सा, तो हाई लो एंड क्लोज, यानी ये बिल्ट इन वेरिएबल जो है, ठीक है ना। उसके बाद देखिए इसमें क्या होता है और भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसे समझना बहुत ही जरूरी है। देखिए when the script arrives on real time bar it executes a first time. Suppose हमारे पास ये कैंडल है जो हिस्टोरिकल कैंडल है, ठीक है ना। इसके बाद एक हमारा रियल टाइम बार ओपन हुआ, ये इसको भी हिस्टोरिकल कैंडल ही बना लेता हूँ, चलिए दो हिस्टोरिकल कैंडल है। उसके बाद हमारा लास्ट यहाँ पे रियल टाइम बार ओपन हुआ, तो जैसे ही रियल टाइम बार पे आया क्या होगा ये, when the script arrives on the real time bar it executes a first time. Real time bar पे आते ही ये हमारा एग्जीक्यूट कर जाएगा जो भी स्क्रिप्ट है हमारे पास, ठीक है ना। It use the current value of the built-in variable to produce a set of results and plot them if required. तो जो भी करंट वैल्यू होगा वो उसे प्लॉट कर देगा वहाँ पे। करंट वैल्यू कौन सा होगा, तो लास्ट कैंडल जो हमारा इस पे जो लास्ट अपडेट हुआ था वो वैल्यू होगा, ठीक है ना। जब फर्स्ट टाइम चलेगा तब आने के साथ ही चल जाता है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। जैसे ही हमारा ये स्क्रिप्ट है ये आपका यहाँ पे लास्ट यहाँ पे रियल टाइम बार ओपन हुआ, रियल टाइम बार के ओपन होने के साथ ही ये हमारा स्क्रिप्ट रन कर जाएगा। तो इसमें क्लोज प्राइस कौन सा लेगा, तो जो करेंट है, करेंट किसका होगा, तो इस कैंडल का जो लास्ट कमिट हुआ होगा वो वैल्यू होगा, ठीक है ना। वो कमिट कब होता है अभी मैं बताता हूँ आपको। उसके बाद देखिए before the script executes another time when the next update happens, यानी जब फिर से रन होता है नेक्स्ट अपडेट, सपोज यहाँ पे हमारा ओपन हुआ था, इसमें क्लोज फिर से लास्ट अपडेट जब हुआ तो प्राइस हमारा यहाँ पे आ गया, यानी क्लोज प्राइस ऊपर आ गया, ठीक है ना। करंट प्राइस जो है ऊपर आ गया, तो ये क्लोजिंग प्राइस भी होगा ना, तो ये ऊपर आ गया तो ये फिर से रन करेगा। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, when the script executes another time when the next update happens, यानी नेक्स्ट अपडेट अपडेट हुआ और ये हमारा रन करेगा। उस समय क्या होगा, its user defined variables are reset to a known state corresponding to that the last of corresponding to that of the last commit at the close of the previous bar. यानी प्रीवियस बार पे जो लास्ट कमिट हुआ था उसके कोरस्पॉन्डिंग ये हमारा फिर से रीसेट होकर किया जाएगा। यानी जितनी बार ये अपडेट होता है ना उतनी बार ये वैल्यू रीसेट होता हुआ है, ठीक है ना। जबकि हिस्टोरिकल में क्या होता था, सिर्फ एक बार होता था ऐसा।
ठीक है ना। तो इस पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद देखिए, if no commit was made on the variables because they are initialized every bar then they are reinitialized. देखिए अब क्या हो रहा है यहाँ पे, यानी इस न्यू कैंडल पे आया हमारा, ये इनिशियलाइज्ड हो गया फिर से, ठीक है ना, और लास्ट वैल्यू जो भी था वो यहाँ पे फर्स्ट टाइम जो हुआ था, उसके बाद ये क्या हो रहा है, री इनिशियलाइज्ड हो रहा है एवरी टाइम, ठीक है ना, एवरी टाइम ये री इनिशियलाइज्ड हो रहा है। जितनी बार अपडेट हुआ फिर से ये रन होने के लिए आएगा, अब ये री इनिशियलाइज्ड होगा फिर से, ठीक है ना। If no commit was made, commit अभी तक हुआ नहीं है, कमिट कब हुआ तो लास्ट कैंडल पे होगा, मतलब लास्ट सेकेंड में होगा, जब ये क्लोज हो रहा होगा, पूरा टाइम ओवर हो रहा होगा, जितने मिनट का है जितने सेकंड का वो टाइम पीरियड इसका ओवर हो रहा होगा, उस समय वो लास्ट कमिट होगा। तो लास्ट कमिट वाला वैल्यू फिर से जब यहाँ पे ओपन होगा तो वो वैल्यू यहाँ पे फेच होगा। उसके बाद क्या होता है, एवरी टाइम वो री इनिशियलाइज्ड होते रहता है, ठीक है ना। If no commit was made on the variables because they are initialized every bar then they are initialized, तो फिर से क्या होगा, वो फिर से री इनिशियलाइज्ड हो जाएगा वहाँ पर, ठीक है ना। अब देखिए, in both case their last calculated state is lost, in both case their last calculated state is lost. दोनों केस में क्या हुआ, लास्ट जो भी कैलकुलेशन या हुआ, हाई लो जो भी हुआ, वो सबका सब क्या हो जाता है, लॉस्ट हो जाता है, ठीक है ना। The state of plotted levels and lines is also reset, plotted levels and line जो भी है वो सबके सब रीसेट हो जाते हैं यहाँ पर, ठीक है ना। उसके बाद देखिए, this represent this resetting of the scripts user defined variables and drawing prior to each new iteration of the script in the real time bar is called roll back. इसे हम लोग क्या बोलते हैं, रोल बैक। जितने बार रीसेट होता है, मतलब अपडेट हुआ फिर से ही चलने के लिए आया, रीसेट हुआ, उसके बाद वो प्लॉट होगा, ठीक है ना। उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, रोल बैक कहते हैं। इसे एक एग्जाम्पल से हम लोग देखते हैं तो वहाँ पे क्लियरली थोड़ा समझ में आएगा। तो यहाँ पर चार्ट पे लिए चलता हूँ और आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ, इसे समझना आप ध्यान से। देखो सपोज यहाँ पे बीटीसी में कर देता हूँ और यहाँ पे विथ बार आईपी दो प्लॉट बनाया हूँ यहाँ पे, और एक है विदाउट बार आईपी। ये क्या है, तो डिक्लेरेशन मोड है, इसे मैं अलग से बताऊंगा, नेक्स्ट वीडियो होगा लगभग। तो यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, वन मिनट का है और ईच सेकेंड ये अपडेट हो रहा है। देखो इसमें प्राइस बढ़ते जा रहा है, जितने बार अपडेट हो रहा है ना ये बढ़ती जा रहा है कि इसमें विथ बार आईपी में। तो विथ बार आईपी का कोड मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ पे क्या कर रहे हैं। चेक कर रहे हैं, सबसे पहले बार आईपी इनिट यहाँ पे इंट लगा रहा हूँ, इंट क्या है, टाइप है, इन टाइप है, इंटीजर बन रहा हूँ, इसको एन ए कर दे रहे हैं, एन ए से इनिशियलाइज कर दे रहे हैं। और is new bar state is new, bar state अगर इज न्यू है तो उसमें वन इनिशियलाइज कर दो, अन्यथा क्या इनिशियलाइज कर दो, फिर से उस अपडेट में वन ऐड करके इनिशियलाइज कर दो, ठीक है ना। यहाँ पे एवरी टाइम यहाँ पे फॉल्स आएगा तो उसमें क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है, जबकि इसके साथ ऐसा नहीं हो रहा है। इसमें भी देखोगे तो आप सेम चीज़ है, लेकिन सिर्फ इसमें वार आईपी यूज़ नहीं किया गया, कीवर्ड यूज़ नहीं किया गया है। उसको मैं जब वार आईपी पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे डिटेल्स में बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे आपको बस ये समझना है कि एवरी टाइम ये जितने बार चलता है ना वो फिर से कोड इनिशियलाइज होता है। आप यहाँ पे, यहाँ पे इसका प्राइस मूवमेंट नोटिस करना, देखो 73, 74, ईच अपडेट में क्या हो रहा है, एक ऐड कर रहे हैं, है ना, वन अपडेट नंबर में वन ऐड कर दे रहे हैं, ठीक है ना।
देखो एवरी टाइम उसमें चेंज करते जा रहे हैं, चेंज करते जा रहे हैं, फिर से न्यू बार हुआ तो पहले टू आ गया, वो थ्री आ गया, वन, ये वन से स्टार्ट हो जाता है और उसके बाद वो चलते रहता है कंटिन्यूसली, वो चलते रहेगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे ये अपडेट होकर के हिस्टोरिकल मतलब रियल टाइम बार में यहाँ पे अपडेट नहीं हो रहा है। ये क्यों नहीं हो रहा है ये आप लोग देख करके बताना क्यों नहीं हो रहा है। मैं इसे नेक्स्ट वीडियो में जब भी बताऊंगा तो वहाँ पे एक्सप्लेन करूँगा यहाँ पे ये क्यों प्लॉट नहीं हो रहा है, ठीक है ना। अग, आ, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग अभी से ही जज कर लोगे एक्चुअल में उसमें क्या हो रहा है, किसमें नहीं हो रहा है। तो विदाउट बार आईपी में इस पर लिए चलता हूँ और इसका कोड दिखाता हूँ। ये यहाँ पर अभी प्लॉट क्यों नहीं हो रहा है ये चीज़ आपको बताना है, ठीक है ना। कोशिश करिएगा इसे जानने का क्यों नहीं, ये सब चीज़ मैं पढ़ा चुका हूँ। वेरिएबल डिक्लेरेशन बता रहा था, वहाँ पे बता दिया था कि आखिर ऐसा क्यों नहीं हो रहा है, बहुत ज़्यादा हिंट दे दिया। अब यहाँ पर समझो आप, है ना, जितने भी बार हो रहा है वो री इनिशियलाइज्ड यहाँ पे क्या हो रहा है, री इनिशियलाइज्ड नहीं हो पा रहा है। इसे हमने जो स्किप जो रोल बैक प्रोसेस था ना, अब यहाँ पे पॉइंट ध्यान से सुनना कि जो रोल बैक प्रोसेस था उससे हमने वार आईपी कीवर्ड लगा करके स्किप कर दिया। हम लोग यहाँ पे रोल बैक करवा ही नहीं रहे हैं, जबकि इसमें रोल बैक हो जा रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देखो रोल बैक इसमें हम लोग स्किप कर दे, इसलिए एवरी टाइम वो क्या हो रहा है, ऐड हो जा रहा है यहाँ पर, ठीक है ना। तो I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। इसे और भी पॉइंट है इसमें, वो चीज़ अभी अब हम लोग देख लेते हैं। तो चलिए इसे नेक्स्ट पॉइंट पे देखते हैं क्या हो रहा है इसमें। Its effect is to reset the script to the same known state it was in when the real-time bar opened, so calculation in the real-time bar always performed from a clean state. तो हमेशा क्या होता है, क्लीन स्टेट से हमेशा परफॉर्म होता है, जिसको हम लोग बार आईपी कीवर्ड यूज करते हैं तो स्किप कर देते हैं रोल बैक का प्रोसेस, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे the constant recalculation of a script values of price और volume change in the real time bar can lead to a situation where variable C in our examples becomes true because a cross has occurred and so the red mark are plotted by the script last line would appear on the chart. कहने का मतलब है ये हमारा है ना लास्ट टाइम अपडेट हो रहा है, एवरी टाइम अपडेट हो रहा है, तो किसी टाइम ऐसा होगा जब ये क्या होगा, ट्रू हो जाएगा, ठीक है ना, और फिर से नीचे आ जाएगा, फिर से ये क्रॉस ओवर नहीं होगा तो फिर से ये फॉल्स हो जाएगा, तो फिर से ये हमारा प्लॉट होगा वो हट जाएगा। सिंपल सी बात है। If on the next price update, यानी फिर से जब अपडेट होगा, the price has moved in such a way that the close values no longer produce calculation making C true, यानी अब ये इसे क्रॉस ओवर बता ही नहीं रहा है क्योंकि नीचे आ गया प्राइस, तो इसलिए क्या होगा वो फिर से there is no longer a cross, then the marker previously plotted will disappear, फिर से वो डिसअपियर हो जाएगा। तो बताया था ना वहाँ पे लाइन वगैरह है, जितने चीज़ें सब के सब रीसेट हो जाते हैं और रीइनिशियलाइज होते हैं एवरी अपडेट में, ठीक है ना। तो इसलिए आपको रियल टाइम बार में वो बार बार फ्लक्चुएट होते हुए दिखता है। When the real time bar close, the script execute at last time as usual, variables are rolled back prior to execution, ठीक है ना। When the real time bar close, जब रियल टाइम बार क्लोज होता है, The script executes a last time, last time वो अपडेट होता है। As usual variables are rolled back to prior to prior to the execution, ठीक है ना। However since this iteration is the last one on the real time bar, variable are committed to their final values for the bar when calculation are completed. यानी जब लास्ट टाइम हो रहा था वो तो एग्जीक्यूशन बैक होता है, लेकिन वो लास्ट था इसलिए वो क्या होता है, कमिट हो जाता है वहाँ पे, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, कमिट कब होता है, तो लास्ट अपडेट होता है वहाँ पे वो कमिट हो जाता है वैल्यू, ठीक है ना। To summarise the real time bar process, इसे हम लोग किस तरह से कर सकते हैं कि a script execute at the open of the real time bar and then once per update. यानी रियल टाइम बार जब ओपन होता है वहाँ पे एग्जीक्यूट होता है और जितनी बार अपडेट होता है हर बार वो फिर से वो रीइनिशियलाइज होता है, ठीक है ना। Variables are rolled back before every time real time update. यानी रियल टाइम अपडेट में जितनी बार अपडेट होता है वेरिएबल्स क्या रोल्ड बैक हो जाता है, फिर से वो न्यू स्टेट में आ जाता है, ठीक है ना, पूरा क्लीन स्टेट में आ जाता है। Variables are committed once at the closing bar update. जब क्लोजिंग बार पे लास्ट टाइम जब अपडेट होता है वो क्या होता है, कमिट हो जाता है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है कि कमिट कब होता है, ठीक है ना। तो ये था हमारा calculation based on real time bars. I hope आपको इसमें समझ में आ गया होगा, अब कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर अभी भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करो, निश्चित रूप से मैं उसके लिए अलग से भी हो सकता है तो और भी वीडियोस में कुछ एक्सप्लेनेशन का बता दूंगा, ठीक है ना। लेकिन आपको कन्फ्यूजन नहीं रखना है कि कब किस तरह से काम करता है, क्योंकि इसका हम लोग यूज करने वाले हैं डिक्लेरेशन मोड में, ठीक है। तो आई होप आपको इसमें समझ में आया गया होगा पॉइंट। अगर ऐसा है तो आप वीडियो को लाइक करिए और चैनल पे विजिट करके देखिए किस तरह का कंटेंट है। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप निश्चित रूप से सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।